प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। ये चित्र तो देखिए, कौन है इसमें? पहचानिए। अरे वाह, आपने तो झटपट पहचान लिया। ये आपकी प्यारी मीना है, राजू और मिट्ठू मियाँ हैं। बच्चों, आज आपको आज आपको हम मीना की प्यारी प्यारी तीन कहानियाँ सुनाएँगे। तैयार हैं? पहली कहानी है, लड़का ही होगा। तो चलिए साथ में आप भी पढ़िए और हम भी पढ़ते हैं। मीना और राजू घूमने निकले। रास्ते में उन्होंने देखे बहुत सारे पेड़ पौधे और फूल। उन्होंने बहुत सारे पक्षी भी देखे। फिर वे दोनों घोंसला देखने गए। चिड़िया के दोनों बच्चे वहीं थे। राजू ने पूछा, मीना, इनमें से कौन सा पक्षी लड़का है और कौन सा पक्षी लड़की? हम्म मीना सोचकर बोली, इससे क्या फ़र्क पड़ता है? पंछी चाहे लड़का हो या लड़की, दोनों ही कुछ। इससे क्या फ़र्क पड़ता है? पक्षी चाहे लड़का हो या लड़की, कुछ दिनों में दोनों उड़ने लगेंगे। मीना ने सोचा सही था। कुछ दिन बाद उन्होंने देखा कि दोनों पंछी उड़ते उड़ते आकाश में ऊपर चले गए। हम्म तो बच्चों, कितनी प्यारी कहानी थी ना? लड़का और लड़की दोनों बराबर होते हैं। इस कहानी से यही तो शिक्षा मिलती है। अगली कहानी है <clears throat> मुर्गियों की गिनती। अब देखते हैं भाई, कौन मुर्गियों की गिनती कर रहा है? हम्म शायद राजू और मीना। देखते हैं कहानी में क्या है। हम्म यहाँ पे तो बहुत सी मुर्गियाँ दिख रही हैं। मीना और राजू भी दिख रहे हैं। अब देखते हैं कहानी में क्या है। <clears throat> मीना का छोटा भाई राजू स्कूल जाता है, लेकिन माता पिता और दादी मीना को स्कूल भेजना पसंद नहीं करते। मीना को पढ़ने, मीना पढ़ने को बहुत उत्सुक है। वह अपने सबसे प्यारे दोस्त मिट्ठू तोते से कहती है, वो स्कूल जाकर पढ़े और वहाँ जो कुछ सीखे उसे घर आकर सिखा दे।
मिट्ठू स्कूल में मन लगाकर पढ़ता है और प्रतिदिन आकर मीना को सिखाता है। एक दिन जब एक चोर मीना के पिता की मुर्गी चुरा लेता है तो गिनती गिनने का मीना का गुण चोर को पकड़वाने में मदद करता है। यह देख पिता मीना को स्कूल भेजने का फैसला करते हैं। मीना का स्कूल जाने का सपना सच हो जाता है। राजू भी बहुत खुश होता है। वह अपनी बहन के साथ स्कूल जाएगा। बहुत से माता पिता अपनी बेटियों को स्कूल नहीं भेजते। इस कहानी से लड़कियों को पढ़ाने का महत्व बताया गया है। है ना मज़ेदार कहानी? बेटा और बेटी दोनों को पढ़ाना चाहिए। अगली कहानी है आम का बंटवारा। अब देखते हैं किसके बीच आम का बंटवारा हो रहा है। शायद राजू और मीना के बीच में। आम आपको पसंद है? सबको आम बहुत अच्छे लगते हैं ना? ये देखिए, मीना आम तोड़ रही है और राजू और मीना मिलके आम खा रहे हैं। तो चलिए देखते हैं कहानी क्या है भाई। मीना ये समझ नहीं पाती कि उसे अपने भाई राजू से कम भोजन क्यों मिलता है, जबकि वह कड़ी मेहनत करती है। एक दिन वह राजू, एक दिन वह और राजू अपना काम बदल लेते हैं। राजू मीना की जगह घर का सारा काम निपटाती है और मीना लाली गाय को चराने ले जाती है। राजू दिन भर काम करता है, बर्तन मांजता है, झाड़ू लगाता है, कपड़े धोता है, मुर्गियों को दाना डालता है। शाम तक वह बुरी तरह थक जाता है। वह मान जाता है कि मीना का काम आसान नहीं है। परिवार के लोगों को महसूस होता है कि घर में बेटी कितनी मेहनत करती है, उसे मात्रा में बेटे के बराबर ही उतना ही अच्छा भोजन चाहिए। इस कहानी में बताया गया है कि लड़कियाँ और लड़कों दोनों को घर का काम मिलकर करना चाहिए और दोनों को ही पौष्टिक आहार की बहुत आवश्यकता होती है। तो है ना मज़ेदार कहानी? अब आते हैं चौथी कहानी की तरफ़। क्या मीना को स्कूल छोड़ना पड़ा? तो आइए चलते हैं चौथी कहानी की तरफ़। पहले हम आपको तीन कहानी सुनाने वाले थे, फिर हमने सुना आपको एक और कहानी सुना दे, है ना मज़ेदार? तो चलिए सुनते हैं चौथी कहानी। मीना को स्कूल बहुत पसंद है। एक परिवार पर आर्थिक संकट आ पड़ता है।
लगता है मीना को स्कूल छोड़कर बहन रानी की देखभाल करनी पड़ेगी ताकि उसकी माँ काम पर जा सके। मीना यह सुनकर रोने लगती है। उसे स्कूल छोड़ना पड़ेगा। स्कूल की बहन जी मीना के परिवार को बताती हैं, मीना की माँ अपना काम शुरू करके करने के लिए बैंक से ऋण ले सकती है। हम्म मीना का परिवार ऐसा ही करता है। बैंक से ऋण लेकर मीना के माता पिता एक गाय खरीदते हैं और दूध बेच बेचकर आर्थिक कठिनाई से मुक्त हो जाते हैं। परिवार के सदस्यों से के प्रयास से मीना को स्कूल छोड़ना नहीं पड़ता है। इस कहानी में ऐसे कई उपाय बताए गए हैं जिनकी मदद से परिवार में पैसे का संकट आने पर लड़कियों को स्कूल नहीं छोड़ना पड़ेगा। तो <clears throat> बच्चों, इस कहानी से क्या सीखा आपने? मीना की तरह बहुत सी लड़कियाँ होती हैं जिनकी आर्थिक संकट की वजह से पढ़ाई छुड़ा दी जाती है ना? लेकिन उनके परिवार वालों के छोटे छोटे प्रयास से उनकी पढ़ाई फिर शुरू हो सकती है। तो कितनी मज़ेदार कहानियाँ थी ना मीना की। आप आप इसको पढ़िए और इससे बहुत कुछ सीखिए। कई बार पढ़ते पढ़ते आपको अच्छे से पढ़ना आ जाएगा और आप मीना के और अच्छे दोस्त बन जाएँगे। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए आप सब अपना बहुत ध्यान रखिए। नमस्कार।